नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोका टैक दोस्तों आज हम देखेंगे एम आई के किसी भी मुबाइल को रिपेरिंग के लिए कैसे खोलें इसके लिए आपको कुछ इस तरह के ओपनिंग टूल की जरूरत पड़ेगी ये एक स्टील की पत्ती है जिसमें आगे एक नोक बनी हुई है लेकिन ये शार्प नहीं है आप इसकी जगें पेपर कटर या सर्जिकल नाइफ का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन वो आगे से शार्प होते हैं इसलिए वो बोड़ी पर निशान डाल सकते हैं या अंदर किसी पत्ते या बोड़ को नुक्शान पोचा सकते हैं हाँ लेकिन अगर किसी सैट में बोड़ी और बैक कवर के बीच बिलकुल भी गैप ना हो तो थोड़ा गैप बनाने के लिए आप सर्जिकल नाइफ या पेपर कटर का यूज़ कर सकते हैं थोड़ा गैप बनाने के बाद फिर आप इसी टूल का यूज़ करें मोबाइल को खोलने के लिए सबसे सही तरीका है सबसे पहले उसको साइड से खोलना सुरू करें क्योंकि साइड में एरिया ज़्यादा होता है वहाँ पे गैप बनाना असान रहता है अब अपने इस टूल की नोक को थोड़ा सा लगभग एक या डेड़ एमेम ही कवर के अंदर डालें और उसको उपर की तरफ थोड़ा सा पुल करें जब आप उपर की तरफ पुल करेंगे तो कवर उपर उठ जाएगा थोड़ा सा और फोन बैक साइड में बाहर की तरफ निकलेगा इसी तरह से यही इसी तरह से आप पूरे फोन को बाहर निकाल सकते हैं देखिए कुछ इस तरह से जब कवर दोनों साइड से निकल जाएं तो उसको हलका सा निकालें और पूरा एकदम से अलग ना करें क्योंकि कई सैटों में फिंगर पिंट जो है बैक कवर के साथ ही अटेच रहता है और उसकी एक केबल बोर्ड पे अटेच होती है अगर आप उसको सीधे खीच देंगे तो वो केबल तूट जाएगी तो कवर को हलका उपर उठा के देख लें कि फिंगर पिंट बैक कवर के साथ है या फोन में फिक्स है अगर बैक कवर के साथ है जैसे कि इस फोन में आप देख रहे हैं तो उस टाई को आराम से आप अलग कर लें इस तरह से आप MI के किसी भी मोबाईल को खोल सकते मोबाईल के लगबग लगबग सभी MI के मोबाईल एक ही तरीके से खुलते हैं मुझे उमीद है ये वीडियो आपके लिए काफी हैल्पफुल रहेगी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलकात होगी तब तक के लिए नमशकार